Hi everyone, welcome back to my channel. My name is Rajiv Arora. I'm a qualified lawyer and a Canadian immigration expert with India's leading immigration company Nationwide Immigration Services. आज बात जो करने जा रहे हैं वो कनाडा इमिग्रेशन की तो नहीं है, बट ये है हमारी ज़िंदगी के बारे में, ये लाइफ के बारे में बात है, जो कि कनाडा इमिग्रेशन से भी ऊपर का टॉपिक है, ऊंचा टॉपिक है। What is life? ये जीवन क्या है, हम इस जीवन में आए क्यों हैं, हमें करना क्या है, हमारा लक्ष्य क्या है, ये क्यों बनी है ज़िंदगी। तो बहुत सारे लोग आप में से हमसे मुझसे बड़े होंगे, ज्ञानी होंगे, लेकिन सबकी अपनी अपनी इसके ऊपर फिलॉसफीज़ होंगी, अपने अपने ओपिनियंस होंगे। मैं आज अपना ओपिनियन आपके साथ में शेयर करना चाहता हूँ, मैं अपने दिल की बात आपसे शेयर करना चाहता हूँ। मुझे क्या लगता है कि ज़िंदगी क्या है, क्यों है और हमें क्या करना चाहिए इस जीवन के अंदर। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे, कंटेंट अच्छा लगे तो लाइक करके शेयर कर दीजिएगा, ताकि बाकी लोगों के साथ भी मेरे विचार साझा हो सके और लोग मुझे और फॉलो कर पाएँ और हम ज़्यादा इंटरेक्शन और कर पाएँ। मुझे इससे प्रोत्साहन मिलेगा और मैं और ऐसे वीडियोस बना पाऊंगा। लाइफ क्या है, ये जीवन में आप इस चीज़ को समझ के चलिए कहाँ से शुरुआत होती है। ये जीवन आता है ना, फीलिंग को समझ के चलें, एक फीलिंग है ये, ये जीवन जो है एक ये फीलिंग का नाम है। और भगवान ने हमारे को डिफरेंट डिफरेंट तरह की फीलिंग्स दे के भेजी हैं। ये जीवन कर्म भूमि है, कर्म भूमि विद फीलिंग्स। कर्म भूमि के ऊपर हमारे को हथियार, वेपन्स दे के भेजे हैं, जैसे कि हमारे हाथ, हमारी आंखें देखने के लिए, हमारी बुद्धि उसको सोचने के लिए, डिसीजंस लेने के लिए, कानों को सुनने के लिए दिया, जबान को बोलने के लिए दिया, पाँव को चलने के लिए दिया, शरीर को हमें दे करके भेजा, बिना शरीर के, बिना बुद्धि के, बिना आंखों के, बिना नोज को दे के भेजा, सूंघ भी सकते हैं, सांस भी ले सकते हैं। तो हमारे को ये सारे इक्विपमेंट्स दे करके भेजे हैं जिससे हम जीवन जी पाएं, लड़ पाएं और कर्म कर पाएं। इससे हम बुद्धि इसलिए दे के भेजी ताकि हम डिसीजन ले पाएं। कुछ लोग कहते हैं कि जो भी हो रहा है भगवान कर रहा है, अच्छे काम भी भगवान कर रहा है, बुरे काम भी भगवान कर रहा है, तो बुरे काम भी भगवान ही कर रहा है, तो फिर हमारे कर्म क्यों? अच्छे काम भी हम करते हैं, बुरे काम भी हम करते हैं, क्योंकि भगवान ने हमारे को उसकी एबिलिटी दे के भेजी है, हमारे को हाथ दे के भेजे है, हमारे को आंखें दे के भेजी है और हमारे को बुद्धि दे के भेजी है और आपको भेजा है कि कर्म करो, और उसके ऊपर एक लॉ बना के भेजा है कि जैसा करोगे वैसा भरोगे। अब मैं आप वीडियो बना रहा हूं, आपसे बात कर रहा हूं, ये मेरा कर्म है, मैं कर्म कर रहा हूं। मैं अच्छा कर्म करूंगा तो मुझे रिजल्ट अच्छा मिलेगा, मैं बुरा करूंगा तो मुझे रिजल्ट बुरा मिलेगा। लॉ बना के भेजा भगवान ने, अच्छे का अच्छा और बुरे का बुरा होगा, चाहे इसी जन्म में होगा या अगले जन्म में होगा, वो अलग बात है, लेकिन अच्छे का अच्छा और बुरे का बुरा होगा, ये लॉ बना के भेजा है। तो हमारे को वेपन्स दे के भेजे हैं, ये हमें समझने की जरूरत है, और साथ में फीलिंग दे के भेजी है हमें।
फीलिंग क्या है? हमें कोई लोग तारीफ करता है तो हमें खुशी मिलती है, हमें कोई अच्छा बोलता है तो हमको खुशी मिलती है, ये फीलिंग है। हम कुछ अचीव कर लेते तो हमें खुशी मिलती है। एक शरीर के अंदर आत्मा भी डाल के भेजी है। अगर हम कुछ भी गलत काम करते हैं तो आत्मा हमको बताती है कि ये गलत है, हमें पता होता है कि क्या गलत है और क्या सही है। ये फीलिंग भी भगवान ने दे के भेजी है, लेकिन हम फिर भी विचलित हो जाते हैं और विचलित होकर के हम गलत डिसीजन लेते हैं। तो ये जो वर्ल्ड बना हुआ है ना, ये मिस्ट्री बनी हुई है, ये ये बहुत ही बहुत ही विचित्र है। इसको बहुत लोग दुनिया नहीं समझ पाई इसको, लेकिन हम अपनी बेस्ट डेफिनेशन क्या लेकर के आते हैं, उस भगवान की फीलिंग के साथ जोड़ के देख लेते हैं, उस ऊपर वाले की फीलिंग के साथ ही जोड़ के सकते हैं कि उन्होंने जो फीलिंग दे के भेजी है ना, खुश होने की, माता पिता की सेवा करोगे खुशी मिलेगी, किसी गरीब की हेल्प करोगे उसमें आपको खुशी मिलेगी, आप अच्छे कारण कर्म करोगे उससे आपको खुशी मिलती है, आपको अंदर से संतुष्टि मिलती है। आप इसको सोचिए, ठीक है। तो वो काम हमें करने चाहिए। ये तो हमें सीधी सीधी समझ दे के भेजी हुई है, लेकिन हम भटकते हैं, इधर उधर भटकते हैं। भटकने के लिए भगवान ने मन भी बना के भेजा है हमें। तो इन सबको कंट्रोल करना, भगवान ने, श्री कृष्ण ने गीता में बोला है कि आपको इन चीज़ों को कंट्रोल करके चलना है, हर चीज़ का सही उपयोग करके चलना है, अपने हाथों का, अपने पाँव का, अपनी बुद्धि का, अपनी आंखों का सही उपयोग करके चलना है। अपने वेपन सभी दे के भेजे हैं। तो मुझे लगता है कि ये जीवन जो है, ज़िंदगी कुछ अच्छा करने के लिए है, अचीव करने के लिए है, अच्छे कर्म करने के लिए है। क्योंकि जब आप अच्छा करते हैं आपको अच्छा लगता है, आप कुछ अचीव करते हैं तो आपको अच्छा लगता है, तो अचीव करिए। लेकिन जब आप बुरा काम करते हैं तो आपको बुरा ही लगता है, अंदर आत्मा आपको बुरा बता देती है कि आपने गलत काम किया है। तो हमारे को क्लैरिटी इसकी ऑलरेडी है। तो मुझे लगता है कि जीवन में अपने माता पिता को, अपने परिवार को आप जितना, अपने माता पिता से बड़ा भगवान नहीं है इस धरती के ऊपर, अपने माता पिता का ख्याल रखें जितना भी हो सकता है, सेवा करें जितनी भी ज़्यादा हो सकती है, अपने परिवार का ख्याल रखें, प्यार करें और अपने दोस्तों का ध्यान रखें, उनका प्यार करें और जीवन में अच्छे कर्म करें, एक एग्जाम्पल बने, एक इंस्पिरेशन बने, एक अच्छा ह्यूमन बीइंग बनने की हमेशा कोशिश करें। और आप हमेशा ज़िंदगी में फ़न करें। आपको जो लगता है ज़िंदगी में फ़न करना है, खाना पीना मौज करनी है, वो ज़रूर करते रहिए। साथ में पार्टीज़ करनी है, बिल्कुल पार्टीज़ करिए। ये जीवन है, पार्टीज़ भी बनी है तो इससे भी हमें एक फीलिंग आती है, अच्छे लगता है हमें, तो उसका एंजॉय करिए आप। और कोई भी ऐसा काम ना करिए कि जिससे किसी का कोई हर्ट होता हो, जिससे कोई किसी का बुरा होता हो, वो काम आप मत करिए। और मुझे लगता है कि जीवन इसी का नाम है और अपनों का प्यार का नाम ही जीवन है। अपनों उसको प्यार दें और प्यार से अच्छा लगता है। जब हमें प्यार मिलता है हमें अच्छा लगता है, हम किसी को प्यार देते हैं उसको अच्छा लगता है। तो ये अच्छा फील करना ये जीवन का नाम है और भगवान का अपने ऊपर वाले का शुक्रिया अदा करना इस जीवन के लिए, क्योंकि उसने हमको दिया ही है, उसने हमसे लिया तो कुछ भी नहीं है। चाहे हमारे पास केवल डालने के लिए एक तन पे कपड़ा भी हो, वो भी उसने दिया ही है। उसने चाहे हमें हाथ पांव आंखें सलामत दिए हैं, उसने हमें दिया ही है। उसने हमसे लिया तो कुछ ही नहीं है। हम धरती पे आए थे तो उसने हमें भेजा ही था। तो हमें ग्रेटफुल होना चाहिए, ग्रेटफुल नहीं होना चाहिए। हमें ग्रेटफुल होना चाहिए अपने भगवान के लिए कि हमें कुछ मिला ही है। हमें कभी ये नहीं सोचना चाहिए कि उसके पास ज़्यादा क्यों है, बहुतों के पास कम भी तो है। क्या किसी ने बोला कि उसके पास कम क्यों है? भगवान ने आपको, आपको आके बोला आपको ज़्यादा भी तो दिया होगा किसी से। हम कहते हैं कि ये मुझे क्यों नहीं मिला, कुछ मिला भी तो सही। हम ये क्यों नहीं कहते ये हमें क्यों मिला? जो मिला है उसका शुक्राना हमें करना चाहिए, क्योंकि किसी को ज़्यादा मिलता है, किसी को कम मिलता है, और लेकिन हर किसी को देने का एक रीज़न होता है जो भगवान ने दिया है, और उसके बाद में एक ऐसा प्लेटफॉर्म दिया है जिसके ऊपर हाथ पांव दिमाग आंखें बुद्धि दी है। कर्म करो और अचीव करो। किस आपको कम किसी से क्यों दिया, अगर ये आप सवाल सोचते हो तो किसी से ज़्यादा भी दिया है, ये आप सोचते नहीं हो। ये आपको अपनी बुद्धि का प्रयोग करना है, समझना है यहाँ पर। और हमेशा खुश रहिए, जो भी है उसका शुक्राना करिए और अच्छे के लिए काम करिए। जो है उसके लिए खुश रहिए और अच्छे के लिए काम करिए। I think ये मैं अपने जीवन से सीखा हूँ और मैं चाहता था कि आप सब लोगों के साथ शेयर करूँ। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा और मिलते रहेंगे ऐसे और वीडियोस के साथ में। I wish you all the very best for your life. Bye bye.